Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो हम बात करेंगे जो आपका थर्ड यूनिट है उसमें आपके जो very short answer type question है या one linear answer type question है उनको हम पढ़ेंगे, ठीक है। कोई यूनिट आपका क्या हो जाएगा थर्ड, ठीक है। थर्ड यूनिट में आपके one linear answer type question है, ठीक है, इनको हम पढ़ेंगे। अब से पहले हमने एक से लेकर ट्वेंटी टू तक, ठीक है, one linear one to twenty two तक डिस्कस कर लिया है, जो कि आपके फर्स्ट और सेकंड दो यूनिट में वो कंप्लीट हुए हैं। आज हम बात करेंगे थर्ड यूनिट की, जिसमें देखते हैं कितने आपके क्वेश्चन है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी थ्री दे रखा है पहला, जिसमें आपसे पूछ रहा है कि न्यूक्लिक अम्ल के अणुभार कैसे होते हैं। भाई हम जानते हैं कि जो हमारे न्यूक्लिक अम्ल होते हैं वो क्या होते हैं, मोनोमर की एक लंबी श्रृंखला होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, मोनोमर, यानी कि एक लक आपके आपस में जुड़ते जाते हैं, जुड़ते जाते हैं और एक लंबी श्रृंखला हमें देते हैं, उन्हीं को हम कहते हैं न्यूक्लिक अम्ल, ठीक है। तो भाई लंबी श्रृंखला होते हैं, क्या होते हैं भैया, ये लंबी श्रृंखला होते हैं, ठीक है। लंबी श्रृंखला, लंबी श्रृंखला होते हैं किसकी, एक लकों की। जब ये एक लकों की लंबी श्रृंखला होते हैं तो इनके अणुभार भी कैसे होंगे, भी ज़्यादा होंगे, ठीक है। कैसे होंगे, अणुभार भी इनके कैसे होंगे, उच्च होंगे, ठीक है। तो हमारे जो क्या होते हैं न्यूक्लिक अम्ल होते हैं वो कैसे होते हैं, उच्च अणुभार वाले जो है यौगिक होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं, उच्च अणुभार होता है किसका, न्यूक्लिक अम्ल का हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कह रहा है न्यूक्लिक अम्ल की श्रृंखला कैसी होती है, तो भाई कैसी होती है, लंबी श्रृंखला होती है, ठीक है। कैसी होगी, लंबी श्रृंखला, ठीक है। यानी कि एक लक आपके आपस में जुड़ते जाएंगे, एक दूसरे से जुड़ते जाएंगे और क्या बना लेंगे, ये न्यूक्लिक अम्ल बना लेंगे और एक लंबी श्रृंखला में हमें न्यूक्लिक अम्ल मिल जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि हमारे जो न्यूक्लिक अम्ल होते हैं वो एक लंबी श्रृंखला में हमें मिलते हैं, तो हम कहते हैं कि इसकी श्रृंखला कैसी होगी, भी लंबी होगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर हो जाएगा। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की, जो कि कह रहा है न्यूक्लिक अम्ल को सबसे पहले कौन सी कोशिका में देखा गया था। तो सबसे पहले ऐसी कौन सी कोशिका है उसका आपने नाम बताना है जिसमें सबसे पहले न्यूक्लिक अम्ल को देखा गया था, ठीक है। तो न्यूक्लिक अम्ल को सबसे पहले पस नामक कोशिका में देखा गया था। किसमें, पस नामक कोशिका में जो है न्यूक्लिक अम्ल को सबसे पहले देखा गया था। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, पस कोशिका। क्या हो जाएगा, पस कोशिका, जिसमें सबसे पहले न्यूक्लिक अम्ल को देखा गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कह रहे हैं न्यूक्लिक अम्ल को सबसे पहले पस कोशिका में किस वैज्ञानिक ने देखा। अब आपने बताना है कि देखा तो पस कोशिका में गया था न्यूक्लिक अम्ल को, लेकिन देखने वाले वैज्ञानिक का नाम बताना है सबसे पहले किसने देखा था, ठीक है। अब उस वैज्ञानिक का नाम आपने बताना है, क्या हो जाएगा आपका, फ्रेडरिक मीशर। क्या हो जाएगा, फ्रेडरिक मीशर जो है ये वैज्ञानिक थे आपके सबसे पहले, ठीक है। कौन से थे, फ्रेडरिक मीशर सबसे पहले ऐसे वैज्ञानिक थे जिन्होंने न्यूक्लिक अम्ल को, किसको, न्यूक्लिक एसिड को किसमें देखा था, पस कोशिका में देखा था। किसमें देखा था भाई, पस कोशिका में देखा था, ठीक है। अब यहाँ से याद हो जाएगा कि आपका ऊपर लिखा हुआ है कि न्यूक्लिक अम्ल को सबसे पहले किसमें देखा गया था, पस कोशिका में, ठीक है। अगर इतना पूछ ले तब भी आपको आंसर कर देना। उसमें आगे जोड़ देगा कि किसने देखा था, वैज्ञानिक का नाम बताइए, तो क्या हो जाएगा भाई, फ्रेडरिक, फ्रेडरिक आपका मीशर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आंसर 26 का हो जाएगा। 27 पूछ रहा है आपसे कि जो आपका फ्रेडरिक मीशर थे, ठीक है, अभी हमने देखा था क्या फ्रेडरिक मीशर ने पस कोशिका में जो पदार्थ निकला उसे क्या नाम दिया था, ठीक है। पस कोशिका में जो पदार्थ निकला था उसे क्या नाम दिया था। अभी हम पढ़ रहे थे, क्या पढ़ रहे थे कि पशु कोशिका में खोजा गया था, क्या था आपका न्यूक्लिक अम्ल, किसने खोजा था, फ्रेडरिक मीशर ने खोजा था। आप पूछ लिया कि फ्रेडरिक मीशर ने पशु कोशिका में जो पदार्थ निकला था उसको क्या नाम दिया था, कौन सा नाम दिया था। तो सबसे पहले इसको नाम दिया गया था न्यूक्लिन। क्या दिया गया था भाई, इसको सबसे पहले नाम न्यूक्लिन दिया गया था, ठीक है। क्या, न्यूक्लिन, ठीक है, क्या दिया गया था सबसे पहले, न्यूक्लिन। अब इसी को आगे चलकर क्या कह दिया, न्यूक्लिक अम्ल कह दिया, ठीक है। इसी को आगे चलकर न्यूक्लिन को ही आगे चलकर क्या कह दिया था, न्यूक्लिक एसिड कह दिया था, ठीक है। तो याद रहेगा ना, फ्रेडरिक मिशर ने पस कोशिका में जो पदार्थ देखा था उसका क्या नाम लिखा था या उसको सबसे पहले क्या कहा था, ठीक है। तो क्या कहा था, न्यूक्लिन कहा था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है फ्रेडरिक मिशर ने इस पदार्थ का नाम न्यूक्लिक के स्थान पर, किसके, न्यूक्लिन के स्थान पर, ठीक है। अभी क्या कहा था, न्यूक्लिन कहा था, अब कह रहा है कि न्यूक्लिन के स्थान पर न्यूक्लिक अम्ल क्यों रखा, भैया न्यूक्लिक अम्ल जो है क्यों रखा। तो इसमें न्यूक्लिन पदार्थ में कुछ ऐसे, कुछ ऐसे प्रॉपर्टीज या गुण देखे गए होंगे जिसके आधार पर उन्होंने इसको न्यूक्लिक अम्ल कह दिया, ठीक है। तो वो क्या थे इसके, तो भैया इसका जो करेक्टर था या इसकी जो प्रॉपर्टीज थी वो कैसी थी, अम्लीय थी, ठीक है। ये जो आपका न्यूक्लिन था इसकी प्रॉपर्टीज कैसी थी, अम्लीय थी, ठीक है। कैसी थी, अम्लीय, या अम्लीय प्रकृति का होने के कारण भाई न्यूक्लिन को क्या कह दिया, न्यूक्लिक अम्ल कह दिया, ठीक है। तो आंसर में क्या लिखना है आपको कि न्यू अम्लीय गुणों के कारण, ठीक है, अम्लीय गुणों, गुणों के कारण न्यूक्लिन के स्थान पर न्यूक्लिक अम्ल रख दिया फ्रेडरिक मिशर ने, ठीक है, ध्यान रहेगा। क्वेश्चन नंबर 29, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 29 क्या पूछ रहा है आपसे, कह रहा है डीएनए क्या है। भैया डीएनए क्या आपका डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड होता है। भाई डीएनए क्या आपका न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड क्या है आपका, न्यूक्लिक एसिड, ठीक है।
दूसरा कह रहा है आरएनए क्या है, तो ये भी आपका क्या है, ये भी आपका न्यूक्लिक एसिड है, यानी कि डीएनए और आरएनए, ठीक है, डीएनए और आपका क्या होता है आरएनए, बोथ आर आपके ये दोनों क्या है, ये आपके क्या है न्यूक्लिक एसिड है, ठीक है। डीएनए और आरएनए क्या है आपके न्यूक्लिक एसिड। कभी कभी इनकी फुल फॉर्म भी पूछ लेता है, पूर्ण रूप भी पूछ लेता है, ठीक है। तो डी में क्या हो जाएगा, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड, और आर वाला क्या हो जाएगा आपका राइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। तो डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड और राइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, राइबो। तो आरएनए क्या हो जाएगा आपका राइबोज न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। दोनों आपके क्या है न्यूक्लिक एसिड है। थर्टी वन कह रहा है आरएनए किसका कार्य करता है, जो आपका आरएनए होता है कोशिका के केंद्रक में, उसका काम क्या होता है भाई, ये काम करता है प्रोटीन का। किसका, प्रोटीन सिंथेसिस या प्रोटीन बनाने का काम कौन करता है, आरएनए, ठीक है, ribose nucleic acid. Question number thirty two कह रहा है कोशिकाओं के सूचनात्मक गुण अणु किसे कहा जाता है, भाई कोशिकाओं के सूचनात्मक गुण अणु किसे कहा जाता है, तो ये आपके न्यूक्लिक अम्ल और आपके क्या होते हैं प्रोटीन होते हैं, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड और आपके क्या होंगे प्रोटीन होते हैं, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड और आपके प्रोटीन होते हैं, ठीक है। क्या, सूचनात्मक गुण अणु, ठीक है, सूचनात्मक गुण अणु न्यूक्लिक एसिड और आपके प्रोटीन होते हैं, ठीक है। तो आंसर में क्या लिखना है भाई, न्यूक्लिक अम्ल और प्रोटीन, इनको क्या कहते हैं भैया, कोशिका का सूचनात्मक गुण अणु कहा जाता है, ठीक है, याद रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की हम बात करेंगे। थर्टी थ्री क्या हो जाएगा, थर्टी थ्री कह रहा है आरएनए का पूरा नाम बताएं। क्या होता है भाई, आरएनए का पूरा नाम राइबो न्यूक्लिक एसिड। क्या हो जाएगा भैया, राइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। किसकी फुल फॉर्म है ये, आर एन और ए, ठीक। तो ये हो जाएगा आपका राइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, आरएनए। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कह रहा है आरएनए का कार्य बताइए। भाई आरएनए का कार्य क्या होता है, प्रोटीन का फॉर्मेशन करना या सिंथेसिस करना, ठीक है, कोशिका में। तो आरएनए क्या करता है अभी, प्रोटीन का संश्लेषण या सिंथेसिस, ठीक है, प्रोटीन का बनाना, ये कौन करता है आपका कोशिका के अंदर आरएनए, ठीक है, जो कि आपका न्यूक्लिक एसिड है। थर्टी फाइव कह रहा है डीएनए का पूरा नाम, तो भाई डीएनए का पूरा नाम क्या हो जाएगा, डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। क्या हो जाएगा, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स कह रहा है मोनोसैकेराइड पेंटोज का नाम लिखिए। जब हमने लॉन्ग क्वेश्चन आंसर कर रहे थे, हम पढ़ रहे थे, तो उसमें आया था भाई जो आपका पेंटोज शर्करा होता है इसे अरेबिनोज भी कहते हैं। क्या कहते हैं, अरेबिनोज के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, अरेबिनोज, ठीक है। तो पेंटोज शर्करा को हम क्या कहते हैं, अरेबिनोज के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो क्या लिख देंगे भाई, इसका आंसर अरेबिनोज हो जाएगा, ठीक है, जो कि आपका मोनोसैकेराइड पेंटोज का नाम है, ठीक है, पांच कार्बन वाला आपका यौगिक है। ठीक, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन।
थर्टी सेवन आपसे कह रहा है एंजाइम क्या होता है? क्या होता है एंजाइम? इससे पहले हमने पढ़ा था कि प्रोटीन्स हमारे एंजाइम होते हैं, ठीक है। एंजाइम हमारे क्या होते हैं? एंजाइम बराबर क्या होता है? Protein, but all protein is not equal to enzyme, ठीक है, याद रहेगा ना। एंजाइम तो हमारे प्रोटीन होते हैं, लेकिन सभी प्रोटीन एंजाइम नहीं होते हैं, ठीक है, याद रहेगा। तो इस तरह से आपका क्या हो जाएगा आंसर, एंजाइम आपका क्या है अभी एक तरह का प्रोटीन है, ठीक है, क्या है आपका एक तरह का प्रोटीन है, ठीक। अब यहाँ पर थोड़ा सा आपको ये जानना है, ये जो डीऑक्सी, ठीक है, डीऑक्सी और ऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड होते हैं, इनमें आपका अगर हम बात करें शुगर की, ठीक है, किसकी, इनमें जो शुगर लगा रहता है, ठीक है, पांच कार्बन वाला जो आपका शुगर लगा रहता है, ठीक है, तो इनमें आपका क्या होता है, एक जगह पे first carbon, second carbon, third carbon आपका, और ये आपका हो जाएगा fourth carbon C H two O H, ठीक है, इस तरह से। तो ये तो आपका होता है ऑक्सीराइबोज, क्या होता है ऑक्सीराइबोज, ठीक है, यानी कि जो सेकंड कार्बन है उस पर आपका OH ग्रुप पाया जाता है, तो क्या होता है ये आपका ऑक्सीराइबोज। लेकिन इसी कार्बन से आपका OH OH से ऑक्सीजन का हट जाना, यहाँ से आपका क्या होता है ऑक्सीजन हट जाता है, क्या होता है अभी इस तरह से जो सेकंड वाले कार्बन पे आपका यहाँ पर OH लगा हुआ था, यहाँ पर यहाँ से ऑक्सीजन हट जाता है, ऑक्सीजन बाहर चला जाता है, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं डीऑक्सीराइबोज, ठीक है, यानी कि सेकंड कार्बन से आपका ऑक्सीजन हट जाना क्या कहलाता है, डीऑक्सीराइबोज कहलाता है, ठीक है। और यहाँ पर आपका क्या लग जाता है, एक कोई बेस लग जाता है आके, ठीक है, नाइट्रोजनस बेस लग जाता है, और यहाँ पर क्या लग जाता है आपका फास्फो ग्रुप लग जाता है, ठीक है, फास्फेट ग्रुप लग जाता है, तब जाके कहीं आपका एक यौगिक बनता है, ठीक है, अमाइनो एसिड का, ठीक। तो इस तरह से आपको याद रखना कि राइबोज और डीऑक्सीराइबोज क्या होता है, शर्करा, ठीक है। तो इस तरह से आपका जो थर्ड यूनिट है, थर्ड यूनिट आपका इस तरह से पूरा हो जाएगा, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का, one linear answer type question का। अगले वीडियो में हम बात करेंगे यूनिट फोर, ठीक है। इस तरह से हम एक से लेकर आठ तक जितने भी आपके यूनिट हैं उनमें सभी आपके वेरी शॉर्ट आंसर या हम इनको one linear type of question कहते हैं, उनको हम कवर करेंगे, ठीक है, डिस्कस करेंगे उनके बारे में। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and share the video.